साथियों तो finally Bihar DElEd admission counselling 2020 को लेकर के थर्ड चयन सूची आना शुरू हो गया है। बहुत सारे ऐसे कॉलेज हैं जो अभी तक फर्स्ट लिस्ट भी जारी नहीं किया है। यहाँ तक की बात करें तो फाइनल लिस्ट भी जारी नहीं किया है, जैसे कि मधेपुरा, मनहारा, सुखासन, कुछ और भी ऐसे कॉलेज हैं। तो यहाँ पर थर्ड चयन सूची जारी किया गया है और आज से नामांकन स्टार्ट है। और लॉ कटअप की बात करें तो 67.3 परसेंट रहा है और टोटल 36 स्टूडेंट का यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है। तो बहुत ही बड़ी संख्या में यहाँ पर सीटें खाली बच रही है और इसका वजह क्या है वो हम आप सभी को इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो को आप सभी कंप्लीट ज़रूर देखिए। चलिए शुरू से शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और लाइक नहीं किए तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिए। इसके लिए आपको अपना कोई भी गूगल ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। यहाँ पर सर्च करना है Kosi study dot com. आपका पेज कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो न्यू अपडेट में आप सभी को Bihar DElEd second third selection list download, यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर सारी जानकारी आप सभी को एक साथ मिल रही है। साथ ही साथ यहाँ से आप सभी अपना डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि पटना डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो पटना डिस्ट्रिक्ट का जो है यहाँ पर विक्रम, पटना विक्रम का सेकंड लिस्ट जारी किया है और आज से नामांकन स्टार्ट है। तो आप सभी यहाँ से नोटिस को डाउनलोड कीजिए। साथ ही साथ यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो P T E C B N R Gulzar Bagh, जो कि ये पटना में ही पड़ता है, तो इसका जो है थर्ड चयन सूची जारी किया गया है, जिसका नामांकन डेट यहाँ पर देख सकते हैं 6 फरवरी से लेकर के 9 फरवरी तक एडमिशन चलेगा। तो जैसे ही हम इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर आते हैं, आपका पेज कुछ इस तरह से ओपन होगा। तो यहाँ पर आप सभी देख सकेंगे तीसरी चयन सूची से नामांकन दिनांक 6 फरवरी से 9 फरवरी तक चलेगा और यहाँ से हम इसको डाउनलोड कर लेते हैं। ओपन होने के बाद आप यहाँ पर देख पाएंगे कि नामांकन डेट सारा कुछ यहाँ पर मेंशन किया गया है। यहाँ पर कैटेगरी वाइज जो है किसका किसका सिलेक्शन हुआ है और किसका कितना कटअप रहा है वो सारा कुछ यहाँ पर दर्शाया गया है। यहाँ पर साइंस और आर्ट्स दोनों कैंडिडेट को मिलाकर टोटल जो है 36 स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है। यहाँ पर देखेंगे कि इस कॉलेज का कैटेगरी वाइज जो लॉ कटअप रहा है साइंस वाला, तो यहाँ पर देखेंगे 67.7% रहा है। इसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे तो आर्ट्स में अगर बात करें तो यहाँ पर देख लीजिए 67.3% रहा है ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट का। और उसी तरह से यहाँ पर ईबीसी की बात करें तो 75.95 रहा है, जो कि आर्ट्स कैंडिडेट है। उसी तरह से आप बीसी, ईबीसी इस तरह से जो है चेक कर सकते हैं। जनरल की बात करें तो यहाँ पर 79.3% आर्ट्स कैंडिडेट के लिए रहा है। अब यहाँ पर देखेंगे कि ये जो है जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट है, जिसका फाइनल लिस्ट में क्रमांक 93, 94, 96 था और 100 तक के स्टूडेंट को यहाँ पर जगह मिल पाया है। अगर आपका क्रमांक 100 तक था तो यहाँ पर निश्चित रूप से आपका जो है सिलेक्शन हो गया होगा। आप सभी यहाँ पर चेक कीजिए। दोस्तों बात कर लेते हैं बड़ी संख्या में सीटें खाली क्यों बच रही है। तो यहाँ पर आप सभी देखेंगे कि विभागीय निर्देशानुसार 21 जनवरी 2020 से पूर्व इंटर पास अभ्यर्थी ही नामांकन सुनिश्चित करेंगे। ये नया नोटिस जो है अपडेट किया गया है। पहले जो नोटिस आया था जो ऑनलाइन आवेदन करने के संबंध में था उसमें ये जानकारी दी गई नहीं थी, तो जिस वजह से जो स्टूडेंट 2020 में इंटर पास आउट हुए थे वो भी यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन किए थे। लेकिन बाद में जो है ये जानकारी अपडेट की गई कि 2020 में 21 जनवरी से पहले जो इंटर पास है वहीं एडमिशन ले सकेंगे। तो स्टूडेंट को यहाँ पर परेशानी ये आ रही है कि जब जुलाई से जुलाई सत्र चल रही है तो हम लोग चार माह के लिए एक साल बैक क्यों जाए, या फिर अगर ऐसा ही करना हो तो हम लोगों का इंटर जो है वो जनवरी से पहले ही क्लियर कर दे, सर्टिफिकेट दे दे, जिससे कि हम लोग ऑनलाइन आवेदन कर सके और इसके लिए एलिजिबल हो पाए। जब सत्र जुलाई से जुलाई चलती है तो जुलाई वाले को भी यहाँ पर एडमिशन का मौका मिलना चाहिए। इसी को आधार मानते हुए कुछ स्टूडेंट कोर्ट जाने की बात कर रहे थे, तो वो स्टूडेंट अभी तक मेरे पास कोई जानकारी नहीं दिया है। आगे हम आप सभी को अपडेट करते रहेंगे। अगर आपका सिलेक्शन हो रहा है और इस वजह से अगर आपका एडमिशन नहीं हो रहा है तो निश्चित रूप से आप कोर्ट फाइल कीजिए। एक स्टूडेंट ऐसा थे जो एडमिशन करवा भी लिए, टीसी उसी सब कुछ जो है जमा भी कर दिए, नामांकन रद्द करवा करके। बाद में उसको कॉलेज से कॉल आता है कि आपका एडमिशन रद्द किया जा रहा है क्योंकि आप 2020 में इंटर पास आउट हुए हैं। तो मैं कहना चाहूँगा ऐसे स्टूडेंट को कि आप जो है कोर्ट जाइए, वहाँ पर वकील से समझिए कि हमारे साथ साथ ये जो है समस्या है, इसके लिए हमको आगे क्या करना है, और आप हमें भी जो है इन्फॉर्मेशन दीजिए इसके संबंध में, जिससे कि हम सभी स्टूडेंट को भी इसके प्रति जो है जागरूक कर सके। तो निश्चित रूप से जो है आप सभी इसमें इस तरह के जो अगर समस्या से जूझ रहे हैं तो निश्चित रूप से आप जो है कदम उठाइए। साथ ही साथ दोस्तों, यदि आपका एवरेज परसेंटेज मार्क बहुत कम है और आपका गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन नहीं हो पाता है और आप चाहते हैं कि प्राइवेट कॉलेज में डायरेक्ट एडमिशन ले, तो आप मेरे थ्रू एडमिशन ले सकते हैं पटना डिस्ट्रिक्ट के प्राइवेट कॉलेजों में। तो नीचे एक वीडियो का लिंक मिल जाएगा, उसे देखकर आप इसके संबंध में पूरी जानकारी ले लीजिए। अगर आप इच्छुक हैं तो आप हमसे कॉन्टैक्ट कीजिए। इस तरह से यहाँ पर हम बैक आ जाते हैं। यहाँ से आप सभी जो है ऑफिशियल वेबसाइट से चेक करते रहिए कि आपके डिस्ट्रिक्ट में जो कॉलेज है उसका सेकंड लिस्ट या फिर थर्ड लिस्ट कब तक आता है। हम आप सभी को बता दें कि बाकी कॉलेजों का सेकंड सिलेक्शन लिस्ट जो है दूसरे सप्ताह से आना शुरू हो गया है और दूसरे सप्ताह तक में बिल्कुल जो है सभी जगह का सेकेंड सिलेक्शन लिस्ट आ जाएगा। आप सभी अपने डिस्ट्रिक्ट के वेबसाइट पर चेक करते रहिए, क्योंकि यहाँ पर जो है कोई भी ऐसी जानकारी नहीं है कि जो कि आपको हम ये कंफर्म बताएं कि भाई दूसरा सिलेक्शन लिस्ट इस डेट को आएगा। जैसे कि देख सकते हैं इस कॉलेज का तीसरा चयन सूची जो है एडमिशन 6 फरवरी से ही चल रहा है, लेकिन बहुत सारे ऐसे कॉलेज हैं जिसका फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट भी नहीं आया है। बहुत सारे कॉलेज का फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट का एडमिशन अभी अभी समाप्त हो रही है। तो इस तरह से जो है आप सभी अपने डिस्ट्रिक्ट के जो भी कॉलेज हैं उसके वेबसाइट पर विजिट करते रहिए और देखिए कि कब जो है अपडेट आती है और संबंधित नोटिस को देखिए और एडमिशन में भाग लीजिए।
इसके बाद अगर और भी कोई क्वेरीज है तो कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए, उस पर हम अलग से वीडियो ला देंगे। सभी का रिप्लाई नहीं दे पाते हैं लेकिन कमेंट बॉक्स को पढ़ करके वीडियो हम ज़रूर बनाते हैं। तो निश्चित रूप से आप सहायता कीजिए और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा Kosi study dot com website को विजिट कीजिए और इसको अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, जिससे कि डीएलएड के क्षेत्र में कम से कम Kosi study dot com website number one पर रहे, क्योंकि छोटी से छोटी जानकारी और बड़ी से बड़ी जानकारी आप सभी को सबसे पहले यहीं पर मिलती है। तो आगे के अपडेट हम आप सभी को देते रहेंगे। तो मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।